हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं पॉजटिव मरीजों की खुल संख्या 13,857 हो गई है छे मौते अकेले भरतपुर में दर्च की गई है गुरुवार को भरतपुर जिले में 92 नए मामले भी सामने आये हैं जैपुर में 46 नए पॉजटिव मिले हैं इसके अलावा जोदपुर वपाली में भी अधिक संख्या मे संक्रमित मरीज सामने आये हैं चिकित्सा विभाग के मुताबिक अजमेर में 5, अलवर में 10, बासवाड़ा में 2, बाड़मेर में 7, भरतपुर में 92, भीलपाड़ा में 3, बिकानेर में 6, चूरू में 4, दौसा में 7, धौलपुर में 1, डुंगरपुर में 4, जालोर में 6, जालावाड में 5, जिंजरू में 10, जोदपुर में 39, कोटा में 3, नागौर में 4, पाली में 33, राधसमन में 2, सवाई माधोपुर में 2, सीकर में 14, सिरोही में 11, टौक में 2, उदैपुर में 4 और दो लोग जो दूसरे राज्यों से यहां उच्चार करा रहे मर पुष्टी हुई है गुर्वार को राजिस्थान में एक दिन में सरवाधिक 17 मौध दर्च की गई बाढ़मेर में 2, भरतपुर में 6, बिकानेट में 2, चितोड़गर में 1, चूरू में 1, जैपुर में 2, जोदपुर में 2, कोटा में 1 मरीज की कोरोना से मौध दर्च की 2,785 राजिसान में कोरोना की गुरुवार्दक स्थिति सैंपल लिए 6,54,816 रिपोर्ट नेगिटिव 6,36,216 कुल पॉजिटिव 13,857 प्रवासी पॉजिटिव 3,960 रिकवर 10,742 बिस्चार्ज 10,484 कुल मौत 330 जागुप टेवी की कोरोना पर खास रिपोर्ट और पर दॉजिए 4, справ मौत रिपोर्ट मौत 3,970 र red कोरोना बिस्चार्दक स्थिति मोदोत कर सकती पॉ़।